अगले सवाल पे चलते हैं। फटाफट मुझे चार पांच सवाल करने दो फिर आप थर्ड, चलिए थर्ड आप बताइए क्या कहता है। एक्स वांट कितने रुपए, पांच lakh at the end of eight year, यानी पांच साल रुपए चाहिए आठ साल बाद, कहा फ्रॉम नाउ से। Deposit each year an account offering ten percent और कंपाउंडेड पर एनम, और ये डिपॉजिट ईच ईयर करेगा, यानी इतने पैसे हर साल जमा करे कि उसे आठ साल बाद कितना मिल जाए, पांच लाख रुपए मिल जाए। यानी आप आज कितना वैल्यू है ये नहीं पता, आपको फ्यूचर में चाहिए। तो सर यहां पे क्या फॉर्मूला लग जाएगा, future value, future value is equal to annuity और इनटू में क्या लग जाएगा, सी वी आर की पावर एन। ठीक है सर, फ्यूचर वैल्यू आपको निकालना है, एन्युटी आपको पता नहीं, सॉरी फ्यूचर वैल्यू आपको गिवन है, कितने रुपए का, पांच लाख। एन्युटी आपको पता नहीं है, एक्स मान लेता हूं, बार बार एन्युटी लिखना पड़ रहा है। अब इसकी वैल्यू निकालिए, रेट क्या था आपके पास, दस परसेंट। दस परसेंट आप पांच साल का निकालेंगे जब आठ साल का, मैं फॉर्मूला फिर से अगर लिखूं तो वन पॉइंट या one plus one plus R की पावर एन, फिर माइनस वन इधर लिख रहा हूं, सब कुछ आ जाए तब आपने डिवाइड करना है एज पर कैलकुलेटर आर से। ऐसा नहीं कि पहले बोलो सर पहले डिवाइड करो फिर माइनस करो, तो फिर नहीं आ पाएगा वो। तो सर यहां पे वन पॉइंट वन कितने साल, वन पॉइंट वन इंटू एक साल, दो साल हो गए, आपको चाहिए आठ साल, दो तीन चार पांच छह सात आठ, यानी two point one four minus one divided by point one. Sir ये आ गया ग्यारह पॉइंट तिरतालीस, ग्यारह पॉइंट, अब डिवाइड कर दो। चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं।